13 जुलाई की शाम एक बर फिर जीयो वर्ल्ड सेंटर में वीवी आईपी महमानों का लग गया ताता। आज है नवे वाहि जोडे अनन्त और राधिका का शुब आशिरवाद सेरिमेनी। देश भर के सभी वी वी आईपी महमानों को इस शुब आशिरवाद सेरिमेनी का न्योता दिया गया है। वेडिंग रिसेप्शन में कई राजनितिक हस्तियां उध्योग पतियां आ रही हैं। इसके साथ साथ खेल जगत और फिल्मी दुनिया के नामचीन सितारे भी यहां रेट कापिट पर दिख रहे हैं। का जारह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी मुकेश अम्मानी के बेटे के वेडिंग रिसेप्शन में खास महमान होंगे। जाहिर है इस दोरान सिक्योरिटी काफी टाइट है और इसी वज़े से बॉलिवुड सितारे भी शाम साड़े पाच वज़े से अम्मानी के जियो वर्ल्ड सेंटर में एक एक करके पहुचने लगे। सबसे पहले देखिए माधरी दिक्षित का लोग। माधरी दिक्ष यहां चमकते हुई साड़ी में आई। गोल्डन करन की साड़ी में माधरी काफी अट्रैक्टिव दिख रही है। वही उनके पती डॉक्टर श्रीराम नेने ने ब्लाक कलर की शेरवानी पहन रखी है। दोनों की जोड़ी यहां काफी जच रही है। अमिताब बच्चन भी यहां अपनी नातिन नव्या और दामाद निखिल नंदासंग पहुचे। शाहित कपूर वाइफ मीरा के साथ अनन्त रादिका के शुब विवास सेरिमनी में शामिल होने पहुचे। दोनों ने ही ट्रेडिशनल ड्रेस में लोगों का ध्यान कीचा। अरजुनकपूर भी अपने दोस्त अनन्त अमबानी के वेडिंग रेसेप्शन में समय पर पहुचे। आइवरी कलर के शिरवानी में वो काफी हैंसम दिख रहे थे। वहीं उनकी बहन अंचुला ने ब्लैक कलर की साड़ी पहनी। टीम इंडिया के पुर्फ कैप्टन और सब के चहेते महेंदर सिंग धोनी भी यहां अपनी वाइफ साक्षी के संग पहुचे। अक्ट्रिस काजल अगरवाल भी अनन्त रादिका के विग डे फंक्षन में आई। ग्रीन और रेवड कलर के लहंगे में वो काफी खुबसुरत दिखी। पती के साथ उन्होंने मीडिया को पोज भी दिया। वॉलिवड एक्टर जैकी श्रॉब भी शादी के बाद वर्वदु को आशिरवाद देने वेडिंग रिसेप्षन में पहुचे। क्रिकेटर सूरिकुमार यादावर उनकी पत्नी देविशा शेट्टी भी अनन्त रादिका के शुब आशिरवाद सामारों में शामिल होने के लिए मुंबई के जियो वर्ल्ड सेंटर पहुचे हैं। अनन्तमबानियो रादिका के सुब आशिरवार समारों में क्रिकेटर जस्पीत भुम्रा अपनी वाइब संजना गणेशन के साथ दिखाई दिये कि अमन्तमथ चोड़ा आशि के साथ फिर लिए।